तो हेलो गाइस, आज के इस video में हम लोग बात करेंगे blood, blood group और blood के कितने भाग होते हैं ये बात करेंगे, rh factor की बात करेंगे, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस नामक जो रोग होता है उसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए ये जो ये video कक्षा 10 वालों, 11 वालों और 12 वालों तीनों लोगों को फायदेमंद हो सकता है, तो आप लोग तीनों लोग देख सकते हैं इसको, ठीक है। ये स्पेशली class 12 वालों के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो video को पूरा देखिएगा, video को लाइक कर दीजिएगा और बिना आपका टाइम देर किए हुए चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो हेलो गाइस, आज के इस video में हम लोग बात करेंगे class 12 का एक इंपॉर्टेंट सा टॉपिक है blood. देखिए, यदि आप class 12 में हैं, 10th में हैं, 11th में हैं और blood पूछा जाएगा तो मैं बेसिक से हाई लेवल तक जाऊंगा, तो इस video को आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए, आज के इस video में जब हम लोग बात करेंगे blood के बारे में तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आखिरकार blood है क्या। आपको पता है कि एक ह्यूमन बॉडी है, क्या है, एक ह्यूमन बॉडी है, इसके अंदर वेन्स पाई जाती हैं और आर्टरी पाई जाती हैं। क्या पाई जाती हैं? आर्टरी, मतलब कि छोटी छोटी नलिकाएं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि नहर होता है, नहर में क्या चलता है, पानी चलता है। फिर नहर से देखेंगे छोटी सी नाली जाती है, वहाँ पे भी पानी चलता है। इसी तरह हमारे बॉडी में एक बड़ा सा नहर होता है, मतलब बड़ी सी एक मतलब blood, blood सप्लाई करने के लिए बड़ी सी एक वो होती है। इसके बाद वेन्स होती है, छोटी छोटी वेन्स जो हर जगह तक blood को ले जाती हैं। अब आपको भाई पता होना चाहिए कि आखिरकार blood है क्या। तो blood इंग्लिश में बोला जाए तो blood फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है। Blood मतलब एक फ्लूइड है, फ्लूइड का मतलब एक वाटर है और एक कनेक्टिव टिश्यू है, इसको हम बोल सकते हैं तरल संयोजी ऊतक है। क्या बोल सकते हैं? तरल संयोजी ऊतक। तो अब हम इसे बोल सकते हैं कि जो हमारा blood होता है या सब मनुष्य का जो blood होता है वो तरल संयोजी ऊतक होता है, ठीक है। आगे चलें, अब देखिए blood की खोज सबसे पहले किसने की थी, है ना, सबसे पहले किसने बताया कि आखिरकार हमारे शरीर में कुछ ऐसा होता है। देखिए सबसे पहले एक विलियम हार्वे नामक वैज्ञानिक ने, कौन से? विलियम हार्वे। देखिए आप hindi से भी समझिए और इंग्लिश से भी, ठीक है। तो देखिए विलियम हार्वे नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले देखा कि और बताया कि देखो हमारे बॉडी में कुछ ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जिसके कारण से हमारे बॉडी में मतलब कि blood circulatory system मतलब आपस में दौड़ता रहता है blood, तभी इन्होंने blood circulatory system की खोज की, ठीक है। तो अब देखते हैं blood का जो पीएच होता है, पीएच का मतलब क्या होता है? पावर ऑफ हाइड्रोजन। अब आप लोग बताइए कि जो पीएच होता है, देखो यहाँ पे जो पीएच होता है, पीएच मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन, जो blood का पीएच होता है वो होता है 7.4। कितना होता है? 7.4। और इसकी वेस्कोसिटी मतलब कि श्यानता, मतलब कि जो गाढ़ापन होता है ना, कितना गाढ़ा होता है, तो इसकी जो श्यानता होती है वो होती है 4.7। देखो blood का पीएच 7.4, इसको उल्टा कर दो, क्या कर दो, इसको उल्टा कर दो तो इसकी वेस्कोसिटी निकल आएगी, ये श्यानता निकल आएगी। अब देखा जाए कि एक ह्यूमन के बॉडी में, एक मनुष्य के शरीर में लगभग कितना blood पाया जाता है, तो लगभग में ये देखिए अप्रोक्सीमेट है, क्या है, अप्रॉक्सीमेट है, है ना, ना कि कंफर्म है। मतलब किसी भी व्यक्ति को हम कंफर्म नहीं कह सकते कि तेरे बॉडी में इतना blood है, ठीक है, क्योंकि खून तीन महीने में बनता रहता है, है ना। तो देखो जो ह्यूमन के बॉडी में जो blood होता है वो पाँच से आठ लीटर तक पाया जाता है। अब देखिए आगे चले, आगे हम लोग यहाँ पे बात करेंगे blood group के बारे में, ठीक है। तो देखो जो blood है, जो मतलब कि blood को हिंदी में रक्त बोलते हैं या रुधिर बोलते हैं, जो रक्त है उसको मेनली दो भागों में बांटा गया है। रक्त को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक क्या है, प्लाज्मा, और नंबर दो कार्पसल्स। प्लाज्मा में क्या होता है, देखिए blood, blood में blood है तो एक पानी की तरह बना होता है, है ना, हल्का पीला कलर का होता है, उसे हम बोलते हैं प्लाज्मा। प्लाज्मा मतलब हल्का वाटरी होता है, वाटर, ये पूरा वाटरी होता ही है, ठीक है, वाटरी। और इसमें blood कार्पसल्स पाई जाती है। Blood कार्पसल मतलब blood के अंदर क्या पाया जाता है, RBC, WBC, Platelets. क्या पाई जाती है, RBC, WBC, Platelets और कई प्रकार की प्रोटीन्स वगैरह। तो ये सब blood कार्पसल्स और प्लाज्मा में घुली होती है, मिक्स रहती हैं। मतलब कि समझो कि पानी है, एक स-, एक, एक मतलब कि समुद्र है, और वो जो समुद्र है उसको हमने प्लाज्मा बोला, समुद्र के जो पानी है उसको हमने प्लाज्मा बोला। और जो समुद्र के ऊपर जो नाव चल रही हैं, है ना, स्टीमर चल रहे हैं, जहाज चल रहे हैं बड़े-बड़े, उनको हमने RBC, WBC और प्लेटलेट बोला। अब समझ में आया ना, समुद्र जो है, समुद्र का जो पानी है उसको हमने प्लाज्मा बोला, और उसके अंदर जितने ढेर सारी चीज़ें चल रही हैं, है ना, उसको हमने RBC, WBC और Platelets बोला। तो देखो हम इनको अलग-अलग तो कर सकते हैं भाई, अगर समुद्र हमें खाली करवाना हो तो हम RBC को हटा के, WBC को हटा, Platelets को हटा सकते हैं। तो देखिए इसी तरह हमारी जो लैब होती हैं, जो मतलब खून चेक होता है जहाँ पे, वहाँ पे इनको हटा हटा के जांच कर लिया जाता है। तो देखिए RBC को बोलते हैं एरिथ्रोसाइट। क्या बोलते हैं, एरिथ्रोसाइट। पूरा नाम लिख दूं, RBC को बोलते हैं एरिथ्रो, लिखो इसको कॉपी में लिखो, एरिथ्रोसाइट। और WBC को बोलते हैं ल्यूकोसाइट। क्या बोलते हैं, ल्यूकोसाइट। और Platelets को बोलते हैं थ्रोम्बोसाइट। प्लेटलेट को क्या बोलते हैं, थ्रोम्बोसाइट। तो देखो यहां तक समझ में आया ना, इसका स्क्रीनशॉट लो, इसको लिखो, ठीक है, लिख लिए ना, भी नहीं लिखना, बाद में लिखना तो स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अब देखिए, अब देखते हैं हम लोग blood group के बारे में, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे फोकस यही था मेरा कि blood group आप, आप लोगों को बता दिया जाए, ठीक है। तो देखिए, देखिए जब द्वितीय विश्व, प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो इसके बाद क्या होता है कि प्रथम विश्व युद्ध में तो देखो जब मतलब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था तो वहाँ पे बहुत ढेर सारे लोग मारे गए थे। अब वो मारे गए थे तो इसके बाद क्या हुआ था, किसी मतलब किसी और लोगों का blood किसी में चढ़ा देते थे, तो वहाँ पे क्या देखा जाता था कि कुछ लोग बच जाते थे। जब किसी और का blood किसी और में चढ़ाया जाता था तो वहाँ पे कुछ लोग बच जाते थे, लेकिन कुछ लोग मर जाते थे। तो मतलब वहाँ पे देखा गया जो बचने का चांस है वो बहुत ज़्यादा कम था और मरने का चांस बहुत ज़्यादा था। मतलब सभी लोग समझ रहे थे कि भाई देखो खून तो एक ही है, खून एक ही है, खून वही चढ़ाया जा रहा है, खून सबका लाल है, है ना देखने में। इसके बाद खून वही चढ़ाया जा रहा है तो आखिरकार ये मर ये मतलब बहुत ढेर सारे लोग मर रहे हैं और बहुत ढेर सारे लोग जी रहे हैं, ये सब कैसे हो रहा है? तो इसके बाद एक वैज्ञानिक आते हैं जिनका नाम है कार्ल लैंडस्टीनर। कौन से? कार्ल लैंडस्टीनर। देखिए कार्ल नामक वैज्ञानिक थे, इन्होंने लैंड किया कहाँ पे? पृथ्वी में, स्टीनर से, मतलब स्टीमर से, है ना। तो देखो कार्ल लैंडस्टीनर नामक एक वैज्ञानिक आते हैं जिन्होंने blood group की खोज किया। किसकी खोज किया? blood group की। देखिए तो ये जब blood group की खोज कर रहे थे तो ये उनका जो टाइम था 1914 था, ठीक है। 1914 में कार्ल लैंडस्टीनर ने blood group की खोज की, ठीक है। तो blood group की खोज करने के बाद कार्ल लैंडस्टीनर ने बता दिया कि जो ह्यूमंस का blood होता है वो चार भागों में बटा होता है। कितने भागों में? चार भागों में। एक होता है ए, एक होता है बी, एक होता है ए बी, एक होता है ओ, ठीक है। इन्होंने बता दिया भाई, कार्ल लैंडस्टीनर ने ये बताया कि ह्यूमन का blood चार भागों में बटा होता है। अब अगर यही blood आपस में मैच करवा दिया जाए, मैच करवा के चढ़ाया जाए तो लोग बच सकते हैं और नहीं तो मर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि जो blood चार भागों में बटा होता है, अब आपने सुना होगा एंटीजन और एंटीबॉडी। क्या होता है? एंटीजन और एंटीबॉडी। तो देखिए यहां पे क्या होता है कि blood में, blood में एंटीजन पाया जाता है और एंटीबॉडी पाई जाती है। तो आप लोग जो देख रहे हैं जो एंटीजन होता है, एंटीजन हमारे blood के RBC में पाया जाता है। कहां पे? RBC मतलब कि एरिथ्रोसाइट में, एरिथ्रोसाइट में पाया गया। blood का जो एंटीजन होता है वो एरिथ्रोसाइट में पाया गया और एंटीबॉडी कहां पे पाया गया? प्लाज्मा में। अब समझिएगा, सपोज दैट आपको, आपको कैंसर हुआ, ठीक है, आपको पहली बार कैंसर हुआ, कैंसर के बैक्टीरिया जो है, कैंसर, वो कैंसर के वायरस आपके अंदर इंटर किए, इंटर करने के बाद समझिएगा, ठीक है, समझाने के लिए, इंटर करने के बाद आपके बॉडी ने एंटीजन बनाया, RBC ने उसके खिलाफ लड़ने के लिए एंटीजन बनाया, ठीक है। अब एंटीजन बन गया, कैंसर से आप लड़ लिए, कैंसर के बैक्टीरिया को मार दिए, है ना, कैंसर के वायरस को मार दिया गया, ठीक है, बाकी मरते नहीं है, ठीक है, बता रहा हूं समझाने के लिए, मार दिया गया। इसके बाद सारी क्रियाएं खत्म, खत्म हो गई। जो वही एंटीजन जो बना दिया RBC ने, उसकी एक कॉपी को डाल देता है एंटीबॉडी में। कहां पे? एंटीबॉडी में। अब क्या होता है भाई, पांच साल आप रुके, पांच साल के बाद एंटीजन अपना काम कर रहा है, एंटीजन से कोई मतलब नहीं कि अब कैंसर का बैक्टीरिया आएगा हम उसे ढूंढेंगे मारेंगे, कुछ भी मतलब नहीं। इसके बाद दोबारा से फिर कैंसर का बैक्टीरिया इंटर कर दिया। अब क्या होता है, अब धड़ाधड़ धड़ाधड़ एंटीबॉडी बनने लगती है अपने मन से, बिना एंटीजन के सहायता से एंटीबॉडी बहुत ढेर सारी मात्रा में बनते रहती है। ये कहाँ पे पाई जाती है एंटीबॉडी? प्लाज्मा में पाई जाती है। और जब ये बनने लगती है तो क्या करती है, उस बैक्टीरिया से लड़ लेती है। तो आपको पता हो गया कि जो एंटीबॉडी है, इसको याद रखना, ठीक है, अच्छे से पढ़ो, सब चीज़ें लिखते चलो, ठीक है।
देखो जो यहाँ पे एंटीजन है वो RBC में पाया जाता है। RBC क्या होता है? RBC प्लाज्मा में तैरता रहता है, ठीक है। ऐसे जैसे चाय, चाय और चाय पत्ती होती है ना, ऐसे छन्नी लगा दो निकल जाए, तो ऐसे ही अगर बायोलॉजिकल छन्नी लगा दो ना तो प्लाज्मा अलग हो जाए और RBC WBC ये सब चीज़ें अलग हो जाए, ठीक है। चले तो देखो यहाँ तक समझ में आया। इन्होंने बताया कि blood चार भागों में बटा होता है, कार्ल लैंडस्टीनर ने रक्त समूह बोला, ठीक है, रक्त समूह चार भागों में बटा रहता है। तो अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे किस blood group में कौन सा एंटीजन होता है, किसको कौन सा चढ़ाना चाहिए, कौन सर्वदाता होता है, कौन सर्वदा-, सर्वग्राही होता है। तो देखिए अब हम लोग एंटीजन जान लेते हैं और एंटीबॉडी जान लेते हैं, है ना। देखिए अब आपको थोड़ा सा मैं चित्र के माध्यम से समझा दूं कि एंटीजन क्या होता है, एंटीबॉडी क्या होती है। देखिए एंटीजन हमारा कुछ ऐसा बना होता है, ठीक है, और एंटीबॉडी आप लोगों ने देखी हो तो ऐसा बना होता है यू आकार का, है ना, इसको हम लोग बोलते हैं एंटीबॉडी, ठीक है। तो अब देखते हैं एंटीजन blood group ए। अब यहां पे देखते हैं blood group ए में कौन सा एंटीजन पाया जाएगा। अब भाई समझ गए हम कि blood group अगर ए है, अगर blood group ए है तो उसमें कौन सा एंटीजन पाया जाएगा, उसमें ए एंटीजन पाया जाएगा। बताइए blood group ए है तो उसमें ए एंटीजन, एंटीजन का मतलब जो RBC में पाया जाता है जो कि एरिथ्रोसाइट होता है, ऐसा बना होता है, उसमें ए blood ए एंटीजन पाया जाएगा। अब देखो एंटीजन तो ए पाया गया, लेकिन एंटीबॉडी कौन सा पाया गया, पाया जाएगा? एंटीजन इस एंटीबॉडी इसके ठीक विपरीत पाई जाएगी। अगर ए है तो कौन सी पाई जाएगी? बी। समझ गए ना। अगर एंटीजन ए है, एक बार एंटीजन ए आ गया, इसके बाद एंटीबॉडी बी बन जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं blood group बी में, blood group बी में कौन सा एंटीजन पाया जाएगा, तो भाई बी ए पाया जाएगा। इसके बाद एंटीबॉडी कौन सी पाई जाएगी, उल्टा हो जाएगा, ए हो जाएगा। बताइए blood group सी तो सी तो है नहीं, अगर सी होता तो सी लिख जाता वहां पे। बताइए एंटीजन अगर ए है तो एंटीबॉडी बी, एंटीजन अगर बी है तो एंटीबॉडी ए। अब देखते हैं वो blood group ए बी में, blood group ए बी में ए बी एंटीजन पाया जाता है, ठीक है। Blood group ए बी जो होता है, देखो blood group ए बी जो होता है उसमें ए बी एंटीजन पाया जाता है और एंटीबॉडी कुछ नहीं पाई जाती है, ठीक है। आप समझ गए। देखो इसमें एंटीजन ए बी पाया जाता है और एंटीबॉडी नहीं पाई जाती, मतलब एंटीबॉडी ये नहीं पाई जाती है। तो आप यहां से समझ लीजिए कि ये लोग ज्यादा बीमार पड़ते हैं। क्या पड़ते हैं? ज्यादा बीमार पड़ते हैं, क्योंकि भाई लड़ने के लिए क्षमता तो है ही नहीं एंटीबॉडी बनाने की। तो blood group ए बी वाले लोग ना ज्यादा बीमार पड़ते हैं। इसको लिख लो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कोई नहीं बताएगा। इसके बाद देखते हैं, इसके बाद जो blood group ओ है और जी blood group ए बी ज्यादा बीमार पड़ते हैं, इसीलिए इनको क्या बोला जाता है, सर्व ग्राही, ये सभी से ग्रहण कर लेते हैं क्योंकि इसमें कोई एंटीजन है ही नहीं है, कुछ भी डाल दो सब चलेगा, है ना, कुछ भी डाल दो सब चलेगा, ये सब प्राइवेट है, ठीक है। इसके बाद देखो जो ओ blood group है, ओ blood group में क्या होता है कि एंटीजन कुछ भी नहीं पाया जाता, इसमें एंटीजन कुछ नहीं पाया जाता है। blood group ओ में एंटीजन कुछ नहीं पाया जाता है और जो एंटीबॉडी होती है वो ए बी एंटीबॉडी पाई जाती है। अब बताओ यहां तक देखो इसमें क्या होता है कि एंटीजन जो है, एंटीजन कुछ भी नहीं पाया जाता है और एंटीबॉडी पाई जाती है। तो देखो जब यहां पे हम लोग देखते हैं कि जो एंटीजन नहीं पाया जाएगा, एंटीजन नहीं पाया जाएगा मतलब कि RBC में एरिथ्रोसाइट बहुत कम पाए जाएंगे या नहीं पाए जाएंगे। अगर एंटीबॉडी पाई जाएंगी, एंटीबॉडी कौन सी, ए बी एंटीबॉडी पाई जाती है, तो यहां पे जब ए बी एंटीबॉडी पाई जाती है तो इनके ये लोग कम बीमार पड़ेंगे। बताइए अब अगर कोई बैक्टीरिया अगर घुस आया, कोई बैक्टीरिया घुस आया तो धड़ाधड़ धड़ाधड़ उसको मार देती हैं, तो ये लोग कम बीमार पड़ेंगे। समझ में आया ना, ये लोग कम बीमार पड़ेंगे, इसीलिए इसको हम सर्वदाता बोलते हैं, सर्वदाता। तो अब आप यहां पे समझ गए। देखिए यहां पे समझाने वाली बात थी blood group, blood, blood group की खोज किसने किया था, कार्ल लैंडस्टीनर ने। किसने, कार्ल लैंडस्टीनर ने। इन्होंने बताया कि भाई चार प्रकार का blood group होता है, A B, A B O. इसके प्रकार इसके बाद एंटीजन एंटीबॉडी मैंने आपको समझाया, बताया कि एंटीजन एंटीबॉडी कहाँ होती है। तो देखो सर्वदाता blood group कौन होता है, सर्वदाता blood group होता है ओ, और सर्वग्राही blood group होता है ए बी। सर्वदाता का मतलब जो blood group सबको दे सकता है, सभी को दे सकता है, ओ blood group सभी blood group को दे सकता है। यदि आपका ओ है तो आप बहुत ही ज्यादा लकी आदमी है, जो कभी भी किसी का एक्सीडेंट होता है, कुछ भी होता है तो आप blood group दे सकते हैं, बिना कुछ चेक करवाए दे सकते हैं, ठीक है। इसके बाद सर्वग्राही कौन होता है, ए बी। अब इसके आगे मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा blood group सबसे अच्छा रहता है, ठीक है, है ना, कि सबसे अच्छा बिना आंख मूंदे चढ़ा दो, ठीक है। इसमें पॉजिटिव और निगेटिव आता है। तो यहां तक का स्क्रीनशॉट लो और अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है, rh factor की तरफ। जल्दी ले लो, ठीक है, ले लिए, चलिए चलते हैं, है ना। अब हम लोग आते हैं rh factor की तरफ। आर एच का मतलब होता है रहीसस, रीसस नामक एक बंदर था, उसी पर एक खोज हुआ था, rh factor. rh factor की खोज रीसस नामक मंकी में हुआ था, ठीक है, रीसस नामक मंकी। तो यही आर एच इनके मतलब इस मंकी के जो लाल मुंह वाला बंदर होता है ना, उसी बंदर पे, ठीक है। आप लोगों में कई लोगों का भी लाल मुंह होगा, तो वही आर एच की खोज यहीं पे हुई। क्या हुई, आर एच। तो यही, यही होता है आर एच, मतलब रीसस मंकी, ठीक है। अब इसकी खोज कौन करते हैं, इसकी खोज करते हैं वीनर नामक एक वैज्ञानिक ने। कौन से करते हैं बच्चों, वीनर। अब वीनर भाई किसके ऊपर करते हैं और कब करते हैं, तो देखिए वीनर करते हैं इसको 1940 में। कब करते हैं, 1940 में। अब आपको पता होगा कि 1914 में blood group की खोज हुई थी, है ना। किसकी खोज, blood group की।
ठीक है, अब 1940 में वीनर क्या करते हैं, रेसस नामक मंकी में आरएच फैक्टर की खोज करते हैं। आरएच फैक्टर दो प्रकार का होता है, कितने प्रकार का, एक होता है आरएच पॉजिटिव, एक होता है आरएच निगेटिव। तो देखिए जितने भी blood group हैं, जितने भी हमारे blood group हैं, अब blood group कितने प्रकार के होंगे, जो हमारे blood group होंगे वो चार प्रकार के होंगे, आपको पता ही है, blood group A, blood group B, blood group A B, blood group O. तो blood group ए पॉजिटिव भी हो सकता है और blood group ए निगेटिव भी हो सकता है। इसी तरह बी पॉजिटिव और B negative, A B positive, A B negative, O positive, O negative. मतलब कि blood group भाई चार प्रकार में बढ़ गए आप। अभी तो हमने पढ़ा था सिंपल कि blood group चार प्रकार का होता है, A B, A B, O. अब जब वीनर नामक वैज्ञानिक ने संतुष्ट नहीं हुए इतने से, इतने संतुष्ट होना भी नहीं चाहिए क्योंकि बहुत ढेर मतलब कुछ लोग फिर भी मर जाते थे। blood group सही चढ़ाओ, अगर ए अगर ओ है सब में चढ़ा दो तो कुछ लोग मर जाते थे, कुछ ही लोग बचते थे। तो भाई वीनर आए, वीनर सोचे कि भाई कुछ गोलमाल है, इसको समझना चाहिए, ठीक है। इसके बाद ये समझते हैं कि blood पॉजिटिव और निगेटिव में इसको आइडेंटिफाई कर देते हैं। तो आरएच फैक्टर की खोज सबसे इंपॉर्टेंट है कि रहीसस नामक बंदर में की गई थी, रीसस नामक बंदर में, ठीक है। इसको रहीसस मतलब कि ललमुहा बंदर, ठीक है, ललमुहा बंदर में किया गया था। और आरएच फैक्टर की खोज वीनर ने किया था, कब किया था, 1940 में। आरएच फैक्टर दो प्रकार का होता है, आरएच पॉजिटिव और आरएच निगेटिव, ठीक है, समझ गए? अभी नहीं समझे। देखिए अब अगर स-, अब हम समझे कि भाई आरएच पॉजिटिव किसका है, आरएच निगेटिव किसका है। आरएच निगेटिव का मतलब आरएच फैक्टर नहीं है और आरएच पॉजिटिव का मतलब आरएच फैक्टर है, याद रखो। अब जैसे देखिए हम लोग जांच करवाने जाते हैं कोरोना की, कोरोना की जांच अभी थोड़े दिन पहले जब मैं करवाने गया तो वहां पे क्या देखा मैंने कि किट में जब जांच करने के बाद उन्होंने बताया तो बोला तुम पॉजिटिव हो, मतलब तुमको कोरोना हो गया। तो अगर यहाँ पे पता चल गया कि तुम्हारा blood group पॉजिटिव है, मतलब तुम्हारे अंदर आरएच फैक्टर प्रेजेंट है, तुम्हारे अंदर आरएच फैक्टर प्रेजेंट है। अगर पता चल गया कि तुम्हारा blood group निगेटिव है या तुम्हारा कोविड का टेस्ट या कोरोना टेस्ट निगेटिव है, तो अब यहाँ पे भी पता चल गया कि भाई आरएच, आरएच जो है वो निगेटिव है, ठीक है। आरएच निगेटिव है तो सब में चढ़ सकता है, आरएच निगेटिव है तो सब में चढ़ सकता है। तो यहाँ पे सर्वदाता और सर्वग्राही की बात करते हैं। देखिए पक्षी कितना आवाज़ कर रहे हैं, कितना सच्ची मैं, मैं अपनी बात बताऊं पर्सनली तो मैं मतलब प्रकृति से बहुत जुड़ा हुआ आदमी हूं, बहुत, तो मुझे मतलब सब चीज़ें अच्छी लगती है देखने में, है ना, बिल्कुल गजब का सीन रहता है। तो देखिए सर्वदाता भी हमने देखा था ओ होता है, और सर्वग्राही कौन सा होता है, ए बी। तो अब यहाँ पे आप लोग बताइए कि जिसमें आरएच फैक्टर नहीं होगा वो सब में चढ़ सकता है। तो यहाँ पे O positive, O negative, O negative blood group सब में चढ़ाया जा सकता है, आंख बंद करके डॉक्टर किसी का blood group किसी में भी चढ़ा सकता है अगर उसका ओ निगेटिव है तो, ठीक है, अगर बात की जाए सर्वदाता सर्वग्राही, मतलब कि सबसे ज्यादा ग्रहण करने वाला जो blood group है, है ना, उसको हम बोलते हैं ए बी पॉजिटिव। ठीक है, ए बी पॉजिटिव किसी भी व्यक्ति से blood group ले सकता है। ठीक है, अगर उसका ए बी पॉजिटिव है, ए बी पॉजिटिव से क्या मतलब होता है कि उसके शरीर में एंटीजन तो है लेकिन एंटीबॉडी नहीं है, और अगर एंटीजन है तो वो किसी से blood. तो देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि जो सर्वदाता होता है, जो सबको blood group दे सकता है, वो blood group होता है ओ निगेटिव। क्या होता है? ओ निगेटिव। अब यहां तक का तुम लोग पहले स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आगे समझाता हूं, जल्दी लो। rh factor की खोज रहीसस नामक मंकी ने, मंकी में हुई थी। ठीक है, पता है यार video को लाइक कर दिया करो, तुम लोग नहीं करते हो, बहुत बहुत दिक्कत होती है मुझे। ये बताओ तुम लोगों के लिए इतना मेहनत करो, इतना अच्छे से पढ़ाओ। अच्छा बताओ ठीक पढ़ा रहा हूँ ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही तुम लोगों को? बाकी आएगी भी तो मेरा क्या दोष। देखो एक शायरी सुनाता हूँ। शायरी क्या है कि खेल सब समय का है, खेल सब समय का है, आज तेरा है तो कल मेरा भी होगा, आज तेरा है तो कल मेरा भी होगा, आज तेरा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं हम, आज तेरा बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं हम, तो याद रखना कल तलबगार तू मेरा भी होगा। इसीलिए कहते हैं किसी दूसरे के ऊपर दोष नहीं डालना चाहिए, खुद मेहनत करो, मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। ठीक है, अब देखो, अब हम लोग बात करते हैं सर्वदाता और सर्वग्राही। ठीक है, तो देखिए सर्वदाता blood group होता है ओ, सर्वग्राही होता है ए बी। तो यहाँ पे सर्वदाता को माना जाता है ओ निगेटिव और ए बी को पॉजिटिव। ठीक है, अगर पूछा जाए कि भाई पॉजिटिव निगेटिव बताओ, तो आप बता दीजिए कि सर्वदाता blood group जो होता है वो निगेटिव होता है। क्यों होता है ये मैंने आपको पिछले बत, पीछे बता चुका है, बता चुका हूं। अब इसके बाद सर्वग्राही को है ए बी पॉजिटिव। ठीक है, तो यहां तक हम लोगों ने समझा कि भाई blood group ये चीजें होती हैं, ऐसा होता है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस की। क्या होता है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस? इसको लिखो, कॉपी में लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन है। ठीक है, क्या है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस? ठीक है, देखो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस में क्या होता है कि जब अगर कोई मेल है, ठीक है, मेल और फीमेल की शादी होती है, अगर मेल आर एच पॉजिटिव है, क्या है, मेल आर एच पॉजिटिव है और फीमेल आर एच निगेटिव है, फीमेल आर एच निगेटिव है, तो वहां पे क्या होता है, अगर मेल आर एच पॉजिटिव और फीमेल आर एच निगेटिव, तो वहां पे उनका पहला बच्चा बस जन्म होता है, पहला बच्चा जन्म होगा, पहला बच्चा जन्म होगा, इसके बाद उनके सभी बच्चे मर जाया करेंगे अगर उनको नहीं पता है तो, और ये बच्चे फिर होंगे भी नहीं, ठीक है। सिर्फ एक बच्चा उनका जन्म होगा, इसके बाद उसके माँ के पेट में भी आर एच पॉजिटिव का बैक्टीरिया वो चला जाएगा। जब आर एच पॉजिटिव पॉजिटिव आपस में क्रॉस करेगा तो क्या करेगा, बच्चे को मार देगा, ठीक है। तो इसके लिए अब, अब तो खैर मेडिकल ट्रीटमेंट आ गया है डॉक्टर से, है ना, तो इसको आप लोग समझ लीजिएगा। ये एक एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस नामक एक रोग होता है जो अगर मेल आर एच पॉजिटिव है और फीमेल आर एच निगेटिव है तो वहाँ पर किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अगर मेल और फीमेल की आपस में शादी हो गई, उन्हें नहीं पता है, तो उनका पहला बच्चा जन्म जन्म करेगा, और अगर किसी भी प्रकार से पहला बच्चा मर गया तो याद रखो अगली बार से उनको बच्चा पैदा करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो इसके बाद यही होता है एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस। अब हम लोग इसके आगे के video में, अगर ये video अच्छा सा गया, ठीक है, तो हम लोग इसके आगे के video में बात करेंगे blood group से संबंधित जितने भी आरेख होते हैं कि माँ का blood group इतना है, पिता का इतना है, बताओ बच्चे का क्या होगा ना, इसके बारे में बात करेंगे। तो ठीक है, तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। आज का video बस यहीं तक, ठीक है। तो फिर मिलते हैं इसी जोश के साथ एक नए video में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। All the best.